हेलो दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को यह बताने वाला हूं कि दोस्तों अगर आपके भी Instagram में इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। जैसा कि स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा Your account Was Compromised करके इस तरीके का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों इस तरीके का प्रॉब्लम हर एक Instagram यूजर के साथ देखने को मिलता है और इस तरीके का प्रॉब्लम को लेकर सभी Instagram यूजर काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है। तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Instagram पे इस तरीके का प्रॉब्लम क्यों आता है और इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। और दोस्तों इस तरीके का प्रॉब्लम जो है दोस्तों आपको दिख रहा होगा Your account Was Compromised करके। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम इस वजह से आता है कि अगर आप अपने Instagram आईडी का पासवर्ड और Instagram का यूजर नेम अगर किसी दूसरे के साथ शेयर करते हो या तो फिर आप किसी वेबसाइट या किसी एप्लीकेशन के अंदर जाके अपने Instagram आईडी के अंदर फॉलोअर्स इंक्रीज करने के लिए किसी न ट्रिक को यूज करते हो तभी इस तरीके का प्रॉब्लम आता है। जैसा कि आपके Instagram आईडी को कोई दूसरा बंदा लॉगिन करने का सोच रहा होगा तभी इस तरीके का प्रॉब्लम भी देखने को मिलता है। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं अगर आपके Instagram पे ऐसा प्रॉब्लम आया है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। उनसे पहले वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और साथ ही बेल आइकन को ऑल के ऊपर प्रेस कीजिए। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अभी हम दोस्तों Instagram को ओपन किए हैं। अगर हम यहाँ पे चेंज पासवर्ड के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा, है ना। अगर आप अपने Instagram आईडी का ओल्ड पासवर्ड यानी कि पहले का आप जो Instagram आईडी का पासवर्ड है उसे डाले होंगे, न्यू पासवर्ड डाले होंगे, फिर से आपको कंफर्म न्यू पासवर्ड डाले होंगे, फिर भी आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ चेंज पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद भी। और दोस्तों मुझे पता है कि आप फॉरगेट पासवर्ड भी करने का कोशिश किए होंगे फिर भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं आपको सौ परसेंट मैं आपको गारंटी के साथ बता रहा हूँ कि इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है। तो दोस्तों देखिए, उनके लिए सबसे पहले आप सभी को कुछ भी नहीं करना, इस तरीके से बैक चले आना है। बैक आने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको अपने फोन से जो है ना Instagram एप्लीकेशंस को अनइंस्टॉल कर देना, यानी कि डिलीट कर देना है। तो चलिए दोस्तों हम लोग यहाँ से सर्च कर लेते हैं Instagram अपने प्ले स्टोर में आके यहाँ से हम लोग इंस्टॉल से अनइंस्टॉल कर देते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी आपको दिख रहा होगा मैं अपने फ़ोन से Instagram एप्लीकेशंस को अनइंस्टॉल कर दिया हूँ। अनइंस्टॉल करने के बाद अब आप सभी को चले आना है इस तरीके से बैक। बैक आने के बाद दोस्तों अब आपको अपने फ़ोन में जो है ना क्रोम ब्राउजर ऐप को ओपन कर लेना है। तो दोस्तों क्रोम ब्राउजर ऐप को ओपन करने के बाद, सॉरी दोस्तों लाइट कट गया है। तो दोस्तों क्रोम ब्राउजर ऐप को ओपन करने के बाद अब आप सभी को क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको सर्च में जाना होगा। सर्च में जाने के बाद यहाँ आप लोगों को सर्च करना होगा दोस्तों, क्या जानते हैं दोस्तों, यहाँ से आप सभी को reset password insta sorry reset Instagram password इस तरीके से हम लोग सर्च कर लेते हैं। हमारा नेटवर्क थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो गया है, तो चलिए हम लोग फटाफट से डिस्कनेक्ट नेटवर्क को कनेक्ट भी कर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों हमारा नेट थोड़ा सा ना कट हो चुका है। तो चलिए यहाँ से हम लोग अपने इंटरनेट को सिलेक्ट कर लेते हैं इस तरीके से।
फाइनली दोस्तों हो चुका है। अभी दोस्तों आप सभी को सर्च करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको फर्स्ट में जो दोस्तों आपको दिख रहा होगा, दोस्तों आपको ध्यान से बता देता हूँ, रीसेट इंस्टाग्राम पासवर्ड करके सर्च कीजिएगा तो यहाँ आप लोगों को कुछ ऐसा दिखेगा दोस्तों, रीसेट पासवर्ड। तो फर्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर आप सभी को क्लिक करना होगा। तो दोस्तों इनके ऊपर आप सभी को क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको बता रहा है ईमेल, फ़ोन नंबर और यूज़र नेम। आपको क्या करना है, आपको अपने इंस्टाग्राम आईडी का जो यूज़र नेम है, आपको अपने इंस्टाग्राम आईडी का यूज़र नेम को यहाँ पे डाल लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपने इंस्टाग्राम आईडी का यूज़र नेम डालने के बाद यहाँ आप लोगों को दिख रहा होगा सेंड लॉगिन लिंक के ऊपर आप सभी को क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इनके ऊपर आप सभी को क्लिक करते ही आपका नंबर दिख जाएगा। अगर आपका मेल आईडी, अगर आपका ईमेल आईडी होगा तो आपके ईमेल आईडी पे इस तरीके का एक मैसेज आएगा। दोस्तों हमारा फ़ोन नंबर है इस इंस्टाग्राम आईडी पे लिंक, तो ये दोस्तों हमारे इंस्टाग्राम की तरफ से ये मैसेज आ चुका है। हम लोग इस मैसेज के ऊपर क्लिक करेंगे। मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, अगर आपके इंस्टाग्राम आईडी में आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो आपके मोबाइल नंबर पर आएगा और ईमेल आईडी लिंक नहीं है तो मोबाइल नंबर भी आएगा। अगर आपने अपने इंस्टाग्राम आईडी में अपने ईमेल आईडी नहीं लॉगिन मतलब जोड़ रखा है तो आपको ईमेल आईडी पे आपका मैसेज नहीं आएगा, है ना। दोस्तों अभी मेरे इंस्टाग्राम आईडी में ईमेल आईडी नहीं था तो इस वजह से मेरे फ़ोन नंबर पे आया। तो फ़ोन नंबर पे आया होगा तो, तो दोस्तों आप सभी को इस लिंक के ऊपर आप सभी को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ आपको दो ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आप सभी को ओपन के ऊपर आप सभी को क्लिक करना होगा। तो हमने ओपन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको विजिट वेबसाइट के ऊपर आप सभी को क्लिक कर देना है। इनके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपका ब्राउजर जो है ना ओपन हो जाएगा आपके फ़ोन में। तो अभी आप लोगों को दिख रहा होगा ये ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको बता रहा है कि आपको क्रिएट ए स्ट्रॉन्ग पासवर्ड, आपको एक न्यू पासवर्ड बना लेना है। तो चलिए हम अपने इंस्टाग्राम आईडी का एक न्यू पासवर्ड फटाफट से डाल लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से अपने इंस्टाग्राम पे एक पासवर्ड डालने के बाद यहाँ आप लोगों को रीसेट पासवर्ड के ऊपर आप सभी को क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इनके ऊपर क्लिक करते ही क्या होगा, आपके इंस्टाग्राम में एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड हो जाता है, बन जाता है। अभी आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे हमारा जो है हमारा इंस्टाग्राम ऐप जो है ये लॉगिन होने के लिए आ गया है। अभी आप लोगों को मैं लॉगिन करके भी दिखाऊंगा। अभी आप सभी को दिख रहा होगा कि हमारे जो इंस्टाग्राम है ये खुल चुका है। अभी आपको दिख रहा होगा दोस्तों हमारे इंस्टाग्राम ओपन हो चुका है। अभी हम लोग चलते हैं प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में मैं आपको लाइव प्रूफ सब कुछ करके दिखाऊंगा दोस्तों, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं। आपने जानते नहीं किसी के भाई के वीडियो पे आए हो ना, तो आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को इंस्टॉल भी कर लेता हूँ फटाफट से आपके सामने। और यहाँ से हम लोग इंस्टाग्राम आईडी को खोल के भी दिखाएंगे। तो अभी आप लोगों को दिख रहा होगा हमारे इंस्टाग्राम आईडी है फटाफट से डाउनलोड भी हो रहा है। तो चलिए इसे डाउनलोड भी होने देते हैं फटाफट से दोस्तों। तो फाइनली दोस्तों अभी आप लोगों को दिख रहा होगा कि हमारे फ़ोन में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है। अब हम लोग यहाँ से ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों ओपन करने के बाद अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों के पास जो है इंस्टाग्राम एप्लीकेशन ओपन हो रहा है।
तो आपको कुछ सेकेंड तक वेट कर लेना है। तो फाइनली दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अगर आपका नहीं आ रहा है तो आपको अपने इंस्टाग्राम आईडी का यूजर नेम एंड पासवर्ड डाल के उसे लॉगिन कर लीजिएगा। तो दोस्तों अभी हम दोबारा से यहाँ पे अपने इंस्टाग्राम आईडी को खोल लिए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे खोलने के बाद अभी आप लोगों को लाइव दिख रहा होगा कि हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट जो ये दोबारा से खुल चुका है और Your Account Was Compromised का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है चुटकियों में। अभी आप लोगों को लाइव दिख रहा होगा कि हमारे फ़ोन में इंस्टाग्राम खुल चुका है। तो फ्रेंड्स आप इस प्रॉब्लम को इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं चुटकियों में, जो मैं इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बता दिया हूँ। तो दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।